हेलो स्टूडेंट, मैं राजा सर आप लोगों के समक्ष आ गया हूँ। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूँ। आज काफ़ी एनर्जी के साथ आया हूँ आप लोगों के बीच। आप लोग की ध्यान से सुनिएगा और आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है video और लास्ट तक देखिएगा। वैसे बच्चे के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है जो बच्चा iti कर रहा है या iti में दाखिला लिया है या iti कर चुका है या वेट एंड वॉच कर रहा है या वह एक साल का हो या दो साल का हो या वो एनसीबीटी हो या एससीवीटी हो, काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है video. आप लोग ये लास्ट तक देखिए video. मैंने इससे पहले वाले video में ये चर्चा किया था कि ये आपका जो रिक्वायरमेंट अप्रेंटिस का हो या आपका जॉब का हो, वो आपका किस किस डिपार्टमेंट से आता है वो चीज़ हमने बताया था, याद कीजिएगा। और नहीं बत, आपको लगता है तो आप मेरे पहले वाले video को जा करके देख सकते हैं, उसमें हमने चर्चा किया था कि iti करने के बाद आपको क्या-क्या, आपका कौन सा रास्ता खुलता है, आप किस रास्ते से कौन सा जगह पे पहुँच सकते हैं। तो यहाँ क्या है कि हमने ये भी बात बताया था कि SAIL, GAIL, BHEL, rail, NTPC, NPGSC, NPGCIL, BBR, BRBCL और यहाँ तक कि आपका इसरो तक का भी हमने बात बताया था। तो लीजिए आपके समक्ष आ गया है कि ये डीआरडीओ का फॉर्म आया आप लोगों के समक्ष। और वैसे बच्चों के लिए जो iti पास कर चुका है, वो एनसीबीटी हो या एससीवीटी हो, मैटर नहीं करता यहाँ पे, वो एक साल का हो दो साल का, वो भी मैटर नहीं करता है। देखिए आप लोग ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा इस video को। यदि आप ये video आपके लिए अच्छा लगा तो एक बार लाइक जरूर दबा दीजिएगा। यदि आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यदि आप दाखिला लिए हैं और देख रहे हैं इस video को तो आप प्लीज़ उन बच्चों को भेज दीजिए जो iti कर चुके हैं, वो प्राइवेट से करे या गवर्नमेंट से करे, मैटर नहीं करता है। और वो एनसीबीटी हो या एससीवीटी हो वो भी मैटर नहीं करता है। कृपया आप उनको शेयर कर दीजिएगा लिंक और उनको भी कह दीजिएगा कि ये video यदि आपको भी अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। और आगे चलते हैं पॉइंट पे कि हमने इससे पहले वाले video में भी चर्चा किया था कि आपका रिक्वायरमेंट अप्रेंटिस का हो या आपका जॉब का हो, वो डीआरडीओ इसरो से लेकर के लगभग लगभग डिपार्टमेंट पब्लिश करती है। तो लीजिए आपके समक्ष डीआरडीओ आ गया, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन आ गया है, ठीक है। ये आपको क्या है, जिस तरह से होता है जी, थर्मल पावर हो गया नहीं, एनटीपीसी हो गया नहीं, तो एनटीपीसी में भी बहुत सारा डिपार्टमेंट होता है, जैसे हो गया मेंटेनेंस डिपार्टमेंट होता है, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट होता है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट होता है, सिविल डिपार्टमेंट होता है, लेकिन हब तो हो जाता है एनटीपीसी। उसी तरह से डीआरडीओ एक हब है नहीं, और इस डीआरडीओ में आरसीआई जो है एक डिपार्टमेंट है जो एक अप्रेंटिस फॉर्म प्रोवाइड की है और उसमें ग्रेजुएट वाले भी, डिप्लोमा वाले भी और iti वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। देखिए कितना तवज्जो दे रहा है आपको ये। और डीआरडीओ आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का है, ये आप भली भांति जानते होंगे, अच्छी तरह से जानते होंगे डीआरडीओ के बारे में। नहीं जानते हैं तो गूगल पे भी सर्च मार सकते हैं डीआरडीओ के बारे में। चलिए हम आप विशेष बात ज़्यादा नहीं कर, विशेष बात पे हम चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ क्या है कि आप यदि ग्रेजुएट किए हैं, मतलब ग्रेजुएट क्या बीई बीटेक किए हैं या बीएससी किए होंगे या बीकॉम किए होंगे, उन बच्चों के लिए है काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। उनके लिए चालीस सीट आया है अप्रेंटिस का। अप्रेंटिस कराने के बाद देखिए काफ़ी एडवांटेज मिलता है। यदि उस डिपार्टमेंट में ही या उस जैसे डीआरडीओ का ये फॉर्म है, यदि डीआरडीओ में किसी प्रकार का रिक्वायरमेंट आता है, आप वहाँ से अप्रेंटिस किए हैं और यदि उस फॉर्म को भरते हैं तो आपको बहुत बहुत ज़्यादा आपको रिक्वायरमेंट, बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलने वाला है आपको। इसलिए क्या करता है कि लोग अच्छे संस्थान से या अच्छे जगह से अप्रेंटिस करना चाहता है। जैसे ये डीआरडीओ है, डीआरडीओ में यदि आप बीटेक, बीई या बीटेक किए हैं या बीएससी ऑनर्स हैं या बीकॉम है तो आपके लिए चालीस सीट अपडेट हो रही है। ये क्या चीज़ के लिए? अप्रेंटिस के लिए। आपको एक साल का कोर्स है ये, एक साल अप्रेंटिस कराएगी और एक साल तक आपको एक स्कॉलरशिप के माध्यम से आपको पेमेंट करेगी, नौ हज़ार रुपया पेमेंट करेगी। यदि आप डिप्लोमा किए हैं और आपका ब्रांच है ई सी ई, ट्रिपल ई और सी एस ई या मैकेनिकल या केमिकल, ठीक है, ये आपका ब्रांच है तो साठ सीट आपके लिए है अवेलेबल है। आप साठ सीट के लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि और आपको क्या है, एक और है बात सुन लीजिए, आपको वो स्कॉलरशिप कितना देगी, आठ हज़ार रुपया देगी। लेकिन आप iti किए हैं, सुन लीजिए ध्यान से सुनिएगा, iti वाले मेरे मैक्सिमम परिवार के मेंबर iti ही हैं, सुन लीजिए। यदि आप iti हैं, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं सर लगभग लगभग iti वाले हैं। देखिए जितने भी iti वाले हैं, यह ध्यान से सुनिएगा, ये मैटर नहीं करता कि आप एनसीवीटी हैं या एससीवीटी हैं, ठीक है, ये भी मैटर नहीं करता कि आप दो साल वाले हैं कि एक साल वाले हैं, ठीक है, आपका जो भी चीज़ मांग रहा है उसके अकॉर्डिंग आप सही हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे iti पास आउट है, एनसीवीटी हो या एससीवीटी हो, बस ट्रेड होना चाहिए आपका fitter, turner, electrician, electronic mechanic और वेल्डर, ठीक है। तो आपके लिए पचास पोस्ट है और आप अप्लाई कर सकते हैं। आपका क्वेश्चन हो सकता है कि इसमें आपका कितना पेमेंट होगा, नहीं, अप्रेंटिस में आपका scholarship as per government norms कह रहा है, नहीं तो गवर्नमेंट के अनुसार इसमें कुछ ना कुछ फिक्सेबल होगा, ये इसमें कुछ स्लाइड करता होगा फीटर टर्नर में के ट्रेड के लेकर के रिलेटेड, तो जो भी हो वो मैटर नहीं करता, लेकिन एज पर गवर्नमेंट नॉर्म्स के अनुसार कुछ ना कुछ तो होगा ही इसमें, ठीक है। और ये फॉर्म आपका क्या है कि ये 22 तारीख के डेट में आया है, मतलब बाईस एक दो हज़ार बाईस के डेट में आया है, और ये फॉर्म आपका लास्ट डेट जाएगा सात फरवरी 2022 तक जाएगा। इसका इस इस फॉर्म का लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से बारीकी से समझ सकते हैं इसको। और आपको यदि लगता है कि आप iti किए हैं, आपको लग रहा है कि आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, आप भर दीजिए। और यदि आपको लगता है कि इसको तैयारी करने में आपको कुछ कठिनाई आ रही है तो आप हमसे बेहिचक संपर्क कर सकते हैं और इसका पूरी जानकारी हम आपसे हमसे ले सकते हैं। आप किस तरह से तैयारी करना है, किस तरह से आपको क्वेश्चन अटेंड करना पड़ेगा, किस त-, किस तरह का क्वेश्चन आएगा, हर चीज़ हम आपको बताएंगे। आप डिस्क्रिप्शन में मैं अपना लिंक भी, अपना नंबर भी डाल दूंगा और वहां से आप, आप मेरे नंबर पे भी फ़ोन कर सकते हैं। और मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हो तो लगभग लगभग मेरा नंबर जान ही रहे होंगे, आप मेरे नंबर से संपर्क कर सकते हैं। आपके लिए मैं खड़ा हूँ, हमेशा के लिए रह और रहूँगा भी। और ध्यान से देख लीजिए, इसको पढ़ लीजिएगा क्या है। फिर क्या कहता है, नोटिस भी, नोट भी दे रहा है, नोट में दे रहा है क्या कि last form, last date for, last date for receipt of the online application is on before the seven February 2022। मतलब कह रहा है कि लास्ट डेट है इसका सात फरवरी, आप सात फरवरी तक ही अप्लाई कर सकते हैं। और टर्म एंड कंडीशन दे रहा है और, और क्या दे रहा है, how to apply, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं वो भी दे रहा है, जनरल इंस्ट्रक्शन भी दे रहा है। ध्यान से आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है, हर चीज़ दे रहा है इसमें। बस हम ये बताना चाह रहे हैं, उन बच्चों को बताना भी चाह रहे हैं कि जो एक साल का कोर्स कर रहा है, जैसे डीजल मैकेनिक है, ट्रैक्टर, ट्रैक्टर मैकेनिक है या आपका वेल्डर है। देखिए यहाँ क्लियर तो दे दिया है ना कि वेल्डर वाला यदि आप वेल्डर से ताल्लुक़ रख रहे हैं, वो एस सी बी टी है या एन सी बी टी है, मैटर नहीं करता। यदि आप वेल्डर आपका ट्रेड है तो आप बेहिचक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते आपका रिजल्ट पब्लिश हो गया होगा तब। वो रिजल्ट आपका सर्टिफिकेट मिल गया है वो मैटर नहीं करता, आपका रिजल्ट पता हो गया है कि मेरा इतना परसेंट मार्क्स है तो आप अप्लाई कर सकते हैं इस फॉर्म को, ठीक है। और किसी प्रकार का डाउट हो तो आप हम कमेंट कर सकते हैं इसके कमेंट से कमेंट सेक्शन में, सेक्शन में जा करके। और यदि उससे भी यदि आपको संतुष्टि नहीं मिलता तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और इसकी जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। अच्छा लगा यदि video अच्छा लगा और यदि आप इस iti से जुड़े हैं, यदि आपके भाई, यदि पड़ोसी, यदि आसपास या दोस्त मित्र जो भी हों, यदि iti कर चुके हैं, यदि वो वेट एंड वॉच कर रहा है तो उनको ये लिंक शेयर कर दीजिए ताकि उन, वो ये फॉर्म को भर सके और इसका फ़ायदा उठा सके। चलिए इतना ही कह करके अब मैं चलता हूँ और इसको शेयर कीजिए और बहुत अच्छा लगता है, आपका स्नेह प्यार मिलते रहता है। और थोड़ा सा और इम्प्रूव कीजिए मेरे सब्सक्राइबर को, ठीक है, और सब लिंक को शेयर कीजिए। और यदि video नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, ठीक है। Okay bye.